Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले कंपनसेशन Doping के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के बारे में। तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर प्योर सेमीकंडक्टर होता है। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में या तो सिर्फ और सिर्फ आपको सिलिकॉन एटम मिलेगा या तो सिर्फ और सिर्फ आपको जर्मेनियम एटम मिलेगा। तो आपके पास कौन सा सेमीकंडक्टर है? आपके पास इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, राइट। कौन सा सेमीकंडक्टर है? इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। अगर आप इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आप अगर पी टाइप इम्प्योरिटी मिला देते हो तो आपको कौन सा सेमीकंडक्टर मिल जाएगा? आपको मिल जाएगा पी टाइप सेमीकंडक्टर। अगर आप इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आप अगर एन टाइप अगर इम्प्योरिटी मिला देते हो तो आपको कौन सा सेमीकंडक्टर मिल जाएगा? आपको मिल जाएगा एन टाइप सेमीकंडक्टर। तो आप इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में अगर पी टाइप Doping कर दो तो आपको कौन सा सेमीकंडक्टर मिल जाएगा? P type semiconductor. Intrinsic semiconductor में आप अगर एन टाइप Doping कर दो तो आपको कौन सा सेमीकंडक्टर मिल जाएगा? आपको मिल जाएगा एन टाइप सेमीकंडक्टर। आपको एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मिलेगा जो कि एन टाइप का होगा। मगर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आप अगर दोनों इम्प्योरिटी मिला दो, पी टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दो, एन टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दो, तो अगर आप किसी इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में, प्योर सेमीकंडक्टर में आप अगर पी टाइप इम्प्योरिटी भी मिला रहे हो और एन टाइप इम्प्योरिटी भी मिला रहे हो किसी प्योर सेमीकंडक्टर में, या फिर बोल सकते हो किसी इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में, आप प्योर सेमीकंडक्टर ही ऑब्वियसली इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होता है। तो अगर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आप अगर पी टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दे रहे हो और एन टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दे रहे हो तो जो Doping होती है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं कंपनसेशन Doping. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें इन प्योर सेमीकंडक्टर, प्योर सेमीकंडक्टर में, इन प्योर सेमीकंडक्टर मतलब इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में we will add both the Doping, हम लोग दोनों Doping ऐड करेंगे, जैसे कि पी टाइप और एन टाइप दोनों Doping हम लोग ऐड करेंगे। और ऐसी जो Doping होती है इसको हम लोग बोलते हैं कंपनसेशन Doping. तो आपको कोई पूछेगा कंपनसेशन Doping प्रोसेस क्या होता है, तो कंपनसेशन Doping प्रोसेस ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग किसी प्योर सेमीकंडक्टर में दोनों Doping मिलाते हैं, एक पी टाइप Doping और एक एन टाइप Doping, जिसके वजह से हमें ये जो Doping प्रोसेस जो मिलता है इसको हम लोग बोलते हैं कंपनसेशन Doping. सिर्फ इतना आपको याद रखना है, कंपनसेशन Doping में प्योर सेमीकंडक्टर में आप पी टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दोगे और एन टाइप इम्प्योरिटी भी मिला दोगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग एनर्जी बैंड डायग्राम कंसिडर करें प्योर सेमीकंडक्टर का, अगर हम लोग प्योर सेमीकंडक्टर का अगर एनर्जी बैंड डायग्राम कंसिडर करें, energy band diagram of pure semiconductor, तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया कंडक्शन बैंड, यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया वैलेंस बैंड, यहाँ पर ये कंडक्शन बैंड और ये वैलेंस बैंड का जो डिफरेंस होता है इसको हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं बैंड गैप। यहाँ पर हम लोग कौन से सेमीकंडक्टर का बैंड डायग्राम बना रहे हैं, यहाँ पर हम लोग इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का बैंड डायग्राम बना रहे हैं। यहाँ पर हमने सेंटर में एक पॉइंट कंसिडर किया है, यहाँ पर ये जो सेंटर में हमने जो पॉइंट जो कंसिडर किया है वो बैंड गैप का सेंटर पॉइंट है। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के केस में क्या होता है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के केस में आपको जो फर्मी एनर्जी जो लेवल मिलता है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के केस में जो फर्मी एनर्जी लेवल होता है वो बैंड गैप के सेंटर में लाई कर रहा होता है in case of intrinsic semiconductor.
इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर या फिर बोल सकते हैं प्योर सेमीकंडक्टर के केस में जो फर्मी एनर्जी लेवल होता है, वो बैंड गैप के सेंटर में लाई कर रहा होता है। यहाँ पर ये जो ई सी है वो हमें इंडिकेट कर रहा है energy level of conduction band और जो ई वी है वो हमें इंडिकेट कर रहा है energy level of valence band. अगर हम लोग एनर्जी बैंड डायग्राम कंसिडर करें एन टाइप सेमीकंडक्टर का तो एन टाइप सेमीकंडक्टर के केस में हम लोग क्या करते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर में। अगर हम लोग एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी मिला दे तो हमें कौन सा सेमीकंडक्टर मिल जाएगा? एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और कौन से टाइप का सेमीकंडक्टर रहेगा? एन टाइप सेमीकंडक्टर रहेगा। और एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो फर्मी एनर्जी लेवल जो दिखाई दे रहा है वो कंडक्शन बैंड की तरफ़ थोड़ा शिफ्ट हो जाता है और हमें एक एनर्जी लेवल मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल। तो energy band diagram of N type semiconductor, यहाँ पर हमने कंडक्शन बैंड कंसिडर किया है, वैलेंस बैंड। कंडक्शन बैंड और ये वैलेंस बैंड का जो डिफरेंस होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं बैंड गैप। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो कंडक्शन बैंड की तरफ थोड़ा शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो थोड़ा कंडक्शन बैंड की तरफ शिफ्ट हो गया है और यहाँ पर हमें एक एनर्जी लेवल मिलता है। और ये जो डार्क शेडेड जो लाइन आपको जो दिखाई दे रही है, जो कि कर्सर की टिप शो कर रही है, ये जो एनर्जी लेवल होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल। और ये डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल पर हम लोग क्या एज्यूम करते हैं? डोनर कंसंट्रेशन एज्यूम करते हैं। इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। यहाँ पर ये एन डी क्या होता है, ये जो एन डी होता है वो आपको इंडिकेट करेगा, एन डी आपको इंडिकेट करेगा N type doping concentration. N type doping, ये जो एन डी आपको जो दिखाई दे रहा है इस, ये होता है एन टाइप Doping कंसंट्रेशन। इसको आप डोनर Doping कंसंट्रेशन भी बोल बोल सकते हो। इसके बारे में हमने ऑलरेडी ऑलरेडी डिस्कस किया है जब हम लोग पढ़ रहे थे एन टाइप सेमीकंडक्टर के बैंड डायग्राम के बारे में। Band diagram of N type semiconductor, ये वाली वीडियो में आपको इसका पूरा डिटेल कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। सिमिलरली आप बैंड डायग्राम कंसिडर करो पी टाइप सेमीकंडक्टर का, तो पी टाइप सेमीकंडक्टर का बैंड डायग्राम आपको कैसा मिलेगा? सिमिलरली यहाँ पर भी आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर भी सबसे पहले आपको मिल जाएगा valence band, conduction band, just wait for a second. तो पी टाइप सेमीकंडक्टर के केस में भी आपको सबसे पहले कंडक्शन बैंड मिलेगा, फिर उसके बाद वैलेंस बैंड और बीच में आपको क्या मिलेगा, बैंड गैप। कंडक्शन बैंड कौन सा बैंड होता है? कंडक्शन बैंड ऐसा बैंड होता है जिसमें आपको कौन से इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, कंडक्शन बैंड में आपको कौन से इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, कंडक्शन बैंड्स में आपको फ्री इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। वैलेंस बैंड में आपको कौन से इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, राइट। इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। Just wait for a second. हाँ हाँ, तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो वैलेंस बैंड और ये कंडक्शन बैंड का जो डिफरेंस होता है, इसको हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं band gap. P type semiconductor के केस में जो फर्मी एनर्जी लेवल होता है वो वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड होता है। तो आप देख सकते हो जो फर्मी एनर्जी लेवल है, फर्मी एनर्जी लेवल ये वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड है और आपको एक एनर्जी लेवल मिलेगा। और ये जो एनर्जी लेवल होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं एक्सेप्टर एनर्जी लेवल।
यहाँ पर ये जो एनर्जी लेवल आपको जो मिला, इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। और ये जो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल होता है, इसको हम लोग कैसा शो करते हैं, इसको हम लोग एन ए से शो करते हैं। तो जो एन ए है, मतलब ये जो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल आपको जो मिला, ये एक्सेप्टर एनर्जी लेवल पर हम लोग एज्यूम करते हैं एन ए। अभी ये एन ए क्या होता है, ये होता है पी टाइप Doping कंसंट्रेशन। तो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल पर हम लोग P type Doping concentration assume करते हैं, इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। तो जो एन ए है वो हमें इंडिकेट कर रहा है पी टाइप Doping कंसंट्रेशन, या फिर बोल सकते हैं एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन। और ये जो एन डी हमें जो दिखाई दे रहा है एन डी, ये जो एन डी है वो हमें इंडिकेट कर रहा है एन टाइप Doping कंसंट्रेशन, या फिर बोल सकते हैं डोनर Doping कंसंट्रेशन। अभी हम लोग दो केसेस कंसिडर करते हुए चलेंगे। यहाँ पर दो केसेस एज्यूम करने से पहला मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जैसे कि हमने डिस्कस किया कंपनसेशन Doping में हम लोग दोनों Doping मिलाते हैं, हम लोग पी टाइप Doping भी मिलाते हैं, एन टाइप Doping भी मिलाते हैं। तो आप इमेजिन कर सकते हो आपको बैंड डायग्राम किस तरीके से मिलेगा। आपको जो बैंड डायग्राम है कुछ इस तरीके से मिलेगा। जो बैंड डायग्राम है conduction band, valence band, band gap आपको मिलेगा। बैंड डायग्राम आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा जिसमें एक डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल भी होगा और एक एक्सेप्टर एनर्जी लेवल भी होगा। और यहाँ पर हमने कंसिडर किया यह है फर्मी एनर्जी लेवल। अभी यहाँ पर ये जो फर्मी एनर्जी लेवल है, ये फर्मी एनर्जी लेवल यहाँ पर हमने जो कंसिडर किया है, ये फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर ऊपर के तरफ जाएगा या फिर नीचे के तरफ जाएगा, ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा। ये जो हमने जो फर्मी एनर्जी लेवल कंसिडर किया है, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कंपनसेशन Doping में हम लोग दोनों Doping Doping एज्यूम कर लेते हैं, पी टाइप Doping भी एज्यूम कर लेते हैं और एन टाइप Doping भी एज्यूम कर लेते हैं कंपनसेशन Doping में। तो हम लोग दोनों डो, Doping एज्यूम करते हैं, जिसके वजह से जो बैंड डायग्राम हमें जो मिलेगा कंपनसेशन Doping के लिए, उसमें हमें donor donor discrete energy level भी मिलेगा और हमें एक्सेप्टर एनर्जी लेवल भी मिलेगा। और जो फर्मी एनर्जी लेवल हमने जो कंसिडर किया है, वो जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो डिपेंड करेगा, जो फर्मी एनर्जी लेवल है या तो वो ऊपर जाएगा या तो वो नीचे जाएगा। तो फर्मी एनर्जी लेवल जो ऊपर जाएगा, वो जो जो फर्मी एनर्जी जो लेवल है, फर्मी एनर्जी लेवल जो ऊपर जो जाएगा, sorry for that, Fermi energy level जो ऊपर जो जाएगा वो कब जाएगा, जब एन डी ग्रेटर होगा एन ए के कंपैरिजन में, जिसके वजह से यहाँ पर हमने पहला वाला केस कंसिडर किया है N D greater than N A. और यहाँ पर ये जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो नीचे भी नीचे भी जा सकता है, तो ये कब नीचे जाएगा, ये फर्मी एनर्जी लेवल नीचे तब जाएगा जब एन डी लेजर होगा एन ए के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर जैसे कि हमने डिस्कस किया, यहाँ पर ये जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी जा सकता है। फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर कब जाएगा, फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर तभी जाएगा जब एन डी ग्रेटर होगा एन ए के कंपैरिजन में, और फर्मी एनर्जी लेवल नीचे कब जाएगा, जब एन डी लेसर होगा एन ए के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने केस नंबर वन कंसिडर किया है जिसमें जो एन डी है वो ग्रेटर है एन ए के कंपैरिजन में। इसका मतलब जो डोनर Doping कंसंट्रेशन है वो ग्रेटर है एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में। तो आपको जो बैंड डायग्राम जो मिलेगा वो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। यहाँ पर ये कंडक्शन बैंड, यहाँ पर ये वैलेंस बैंड, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या है, वो है बैंड गैप।
तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर सबसे पहले हमने एनर्जी लेवल कंसिडर कर लिया है, जो कि डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल, और यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया एक्सेप्टर एनर्जी लेवल, जहाँ पर हम लोग एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज़ को एज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर बहुत हद तक क्लियर है कि जो डोनर Doping कंसंट्रेशन है वो एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में ज़्यादा है। तो अगर डोनर Doping कंसंट्रेशन अगर एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है, एन टाइप Doping अगर ज़्यादा होती है पी टाइप Doping के कंपैरिजन में, तो ऐसे केस में जो फर्मी लेवल होगा वो ऊपर की तरफ जाएगा, जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो कंडक्शन बैंड की तरफ शिफ्ट होने लगेगा। यहाँ पर ये जो ई सी है वो आपको इंडिकेट कर रहा है energy level of conduction band, और जो ई वी है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, energy level of valence band. Similarly case number two consider कर लेते हैं, जिसमें जो डोनर कंसंट्रेशन होगा वो एक्सेप्टर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में कम होगा। तो अगर डोनर कंसंट्रेशन अगर एक्सेप्टर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में कम होता है तो यहाँ पर ये जो फर्मी जो लेवल है वो नीचे की तरफ जाएगा। अगर फर्मी एनर्जी लेवल अगर नीचे की तरफ जाता है, फर्मी एनर्जी लेवल नीचे की तरफ जाएगा मतलब वैलेंस बैंड की तरफ जाएगा, तो जो बैंड डायग्राम है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, conduction band, valence band, band gap. और यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल, और यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो नीचे की तरफ चले गया। यहाँ पर ये सेंटर पॉइंट है, ये यहाँ पर ये जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो बैंड गैप के सेंटर पॉइंट पर है। हमने एज्यूम किया कि जो डोनर डिस्क्रीट कंसंट्रेशन है वो लेजर है, एक्सेप्टर जो डोनर कंसंट्रेशन है, सॉरी डोनर डिस्क्रीट नहीं, या फिर सिंपल वर्ड में जो एन टाइप जो इम्प्योरिटी है वो लेस है और जो पी टाइप इम्प्योरिटी का जो कंसंट्रेशन है वो ज़्यादा है। एन टाइप इम्प्योरिटी का जो कंसंट्रेशन है वो लेसर है और जो पी टाइप इम्प्योरिटी का जो कंसंट्रेशन है वो क्या है, वो है ज़्यादा। पी टाइप जो Doping है वो क्या है, वो है ज़्यादा। तो पी टाइप Doping ज़्यादा होने की वजह से ऑब्वियसली जो फर्मी एनर्जी लेवल होगा वो कहाँ पर शिफ्टेड होगा, वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड होगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें आपको कुछ इस तरीके से बैंड डायग्राम मिलेगा जब डोनर Doping कंसंट्रेशन लेसर होगा एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, या फिर बोल सकते हैं जब एक्सेप्टर Doping कंसंट्रेशन ग्रेटर होगा और डोनर Doping कंसंट्रेशन लेसर होगा। यहाँ पर आप अगर देखें फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर की तरफ जा रहा है, फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर की तरफ जा रहा है, तो फर्मी एनर्जी लेवल को देखते हुए आपको एन टाइप सेमीकंडक्टर की याद नहीं आ रही है क्या? एन टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होता है, जो फर्मी लेवल होता है कंडक्शन बैंड की तरफ शिफ्टेड होता है। जैसे कि हमने डिस्कस किया था, जो बैंड डायग्राम होता है एन टाइप सेमीकंडक्टर का वो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। एन टाइप सेमीकंडक्टर के केस में जो फर्मी एनर्जी लेवल होता है बैंड डायग्राम कंडक्शन बैंड की तरफ शिफ्टेड होता है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो कंडक्शन बैंड की तरफ शिफ्टेड है। इसका मतलब यहाँ पर हमें जो सेमीकंडक्टर जो मिला वो कौन सा सेमीकंडक्टर है, एन टाइप का सेमीकंडक्टर है, मगर Doping कौन सी है, कंपनसेशन Doping है। सिमिलरली यहाँ पर आप ये जो बैंड डायग्राम देख रहे हो, ये बैंड डायग्राम को देखते हुए आपको क्या लग रहा है, जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड है। तो Fermi energy level valence band की तरफ शिफ्टेड है, तो ऐसा ये कौन से केस में होता है, ऐसा पी टाइप सेमीकंडक्टर के केस में क्या होता है। पी टाइप सेमीकंडक्टर के केस में जो फर्मी एनर्जी लेवल होता है वो वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड होता है।
तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो बैंड डायग्राम है वो हमें कौन से सेमीकंडक्टर का मिल गया? ये जो बैंड डायग्राम है वो हमें पी टाइप सेमीकंडक्टर का मिल गया। ये जो बैंड डायग्राम है वो हमें पी टाइप सेमीकंडक्टर का मिल गया। और यहाँ पर जो Doping है वो कौन सी Doping है? कंपनसेशन Doping है। तो इसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं कंपनसेशन Doping. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये एन टाइप सेमीकंडक्टर हमें मिला due to the compensation Doping. तो एन टाइप सेमीकंडक्टर के केस में एन टाइप सेमीकंडक्टर है उसमें कंपनसेशन Doping की गई है। तो ऐसे केस में majority carrier concentration find out करने के लिए हमारे पास है ये वाला relation N N is equal to N D minus N A. यहाँ पर ये N D minus N A आपको क्या इंडिकेट कर रहा है? जो N D minus N A है वो आपको इंडिकेट कर रहा है, just wait for a second, ये जो N D minus N A है वो आपको इंडिकेट कर रहा है compensation Doping concentration. N D minus N A आपको इंडिकेट कर रहा है compensation Doping concentration. Compensation Doping concentration और डिनोमिनेटर में two plus under root compensation Doping concentration upon two whole square plus intrinsic carrier concentration का स्क्वायर। यहाँ पर ये वाला जो रिलेशन है वो हम लोग यूज़ करेंगे मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन को फाइंड आउट करने के लिए एन टाइप सेमीकंडक्टर में अगर Doping कंपनसेशन Doping होती है तो। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन, अगर कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन अगर बहुत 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 ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसे केस में जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होता है वो कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन के ही अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है। तो if compensation Doping concentration, अगर कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है तो जो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन होगा ऐसे केसेस में if compensation Doping concentration is very high then inter यहाँ पर देख सकते हैं कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन बहुत बहुत ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में, इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में। If compensation Doping concentration is very high then intrinsic carrier concentration, then in such cases majority, then in such cases majority carrier concentration will remain equal to compensation Doping concentration. तो अगर कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसे केसेस में जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होता है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है किसके, कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन के। सिमिलरली यहाँ पर हमने कंसिडर किया पी टाइप सेमीकंडक्टर, और ये पी टाइप सेमीकंडक्टर हमें कैसा मिला, यहाँ पर ये हमने पी टाइप सेमीकंडक्टर कंसिडर किया कंपनसेशन Doping की वजह से, और ये पी टाइप सेमीकंडक्टर हमें कैसा मिला, क्योंकि यहाँ पर ये जो फर्मी लेवल है वो वैलेंस बैंड की तरफ शिफ्टेड है, जिसके वजह से हमने बोल दिया कि जो सेमीकंडक्टर है पी टाइप सेमीकंडक्टर है। तो हमें पी टाइप सेमीकंडक्टर मिल गया कौन सी Doping की वजह से, कंपनसेशन Doping की वजह से। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में मेजोरिटी करियर्स क्या होते हैं, पी टाइप सेमीकंडक्टर के केस में जो मेजोरिटी करियर्स होते हैं वो होते हैं होल। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में majority carrier concentration find out करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे ये वाला relation P P is equal to N A minus N D और डिनोमिनेटर में two plus N under root N A minus N D upon two whole square plus intrinsic carrier concentration का स्क्वायर।
तो majority carrier concentration find out करने के लिए majority carrier concentration in P type semiconductor P type semiconductor में majority carrier concentration find out करने के लिए आपने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाया और वो जो पी टाइप सेमीकंडक्टर है उसमें कंपनसेशन Doping की गई है और आपको majority carrier concentration find out करना है तो आप यूज़ करोगे ये वाला रिलेशन। सिमिलरली आप देखो अगर मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन, अगर मेजोरिटी यहाँ पर ये N A minus N D हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन। अगर ये कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसे केसेस में जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होगा वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होगा किसके, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होगा कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन के। ये जो N A minus N D और यहाँ पर ये N D minus N A है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन। तो अगर कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन अगर ये बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसे केसेस में जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होता है वो अप्रॉक्सीमेटली बराबर में होता है, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है कंपनसेशन Doping कंसंट्रेशन के।